आज का हमारा Topic है jaundice. Jaundice यानी पीलिया। बहुत कॉमन Topic है, सभी को इसके बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। तो चलिए आज हम jaundice और इसके ट्रीटमेंट के बारे में अच्छे से जान लेते हैं। और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए गाइस, jaundice एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें skin whites of the eyes और म्यूकस मेम्ब्रेन येलोइश हो जाती है। यानी jaundice में स्किन वाइट कलर की हो जाती है और आइज़ और म्यूकस मेम्ब्रेन येलो कलर की हो जाती है। ये कंडीशन बिलीरुबिन का एक्सेस एक्यूमुलेशन बॉडी में होने से होती है। जब रेड ब्लड सेल का ब्रेकडाउन होता है तो बिलीरुबिन बनता है। नॉर्मली लीवर बिलीरुबिन को प्रोसेस करता है और उसको बाइल के थ्रू बॉडी से रिमूव करता है, लेकिन कभी-कभी liver damage, bile ducts blockage या रेड ब्लड सेल का एक्सेस ब्रेकडाउन होने से बिलीरुबिन एक्यूमुलेट हो जाता है। तो इस तरह से jaundice हो जाता है। Jaundice के कुछ कॉमन कॉज के बारे में अगर हम बात करें तो जैसे हेपेटाइटिस यानी viral infection of liver, liver cirrhosis, gall stone यानी बाइल डक्ट में ब्लॉकेज या लिवर कैंसर। इसके अलावा कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर भी jaundice का रीज़न हो सकते हैं। और इसके सिम्टम्स के बारे में बात की जाए तो येलोइंग ऑफ the skin यानी स्किन का कलर येलोइश हो जाता है, स्पेशली आइज़ के अराउंड और फेस के एरियाज़ में। और येलोइंग ऑफ the eyes, आंखों के वाइट जिसे स्क्लेरा बोलते हैं, येलो हो जाती है। और yellowing of mucous membrane, mouth के इनसाइड और टंग पर भी येलो टिंग दिखाई देते हैं। इसके अलावा डार्क यूरिन, यूरिन का कलर डार्क हो जाता है, समटाइम्स ब्राउनिश येलो। और इसके अलावा पेल कलर्ड स्टूल्स यानी फेसिस का कलर लाइट हो जाता है। और ईचिंग, स्किन पर ईचिंग हो सकती है। फटीग, बॉडी में थकान और वीकनेस महसूस होती है। एब्डोमिनल पेन, पेट में दर्द या डिस्कम्फर्ट हो सकता है, स्पेशली इन लिवर एरिया। तो ये कुछ jaundice के सिम्टम्स होते हैं, लक्षण होते हैं। और jaundice को आइडेंटिफाई करने के लिए बिलीरुबिन का टेस्ट कराया जाता है, जिसमें केवल ब्लड सैंपल देना होता है। आइडेंटिफाई में दो तरह का बिलीरुबिन आता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट को कंजुगेटेड और इनडायरेक्ट को अनकंजुगेटेड बोलते हैं। अगर डायरेक्ट बिलीरुबिन बढ़ा हुआ आया तो समझ लीजिए लीवर में कोई समस्या है, क्योंकि बिलीरुबिन का जो सोर्स होता है वो लीवर ही होता है। लीवर में कोई समस्या हो सकती है या हिपैटिक डक्ट में कोई समस्या हो सकती है, गोल ब्लैडर में हो सकती है। और अगर अनकंजुगेटेड बढ़ा हुआ आया यानी इनडायरेक्ट, तो समझ लीजिए लीवर में कोई समस्या नहीं है, आरबीसी वगैरह ब्रेकडाउन हो गई है, आरबीसी टूट गई है, उसकी वजह से इनडायरेक्ट बिलीरुबिन बढ़ गया है। तो इस तरह से डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बिलीरुबिन का पता लगाया जाता है। इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात की जाए तो ट्रीटमेंट दोनों का सेम ही होता है, बस हल्का फुल्का फ़र्क होता है। तो चलिए ट्रीटमेंट के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए गाइस, वैसे तो सभी पेशेंट का ट्रीटमेंट उसके कंडीशन के हिसाब से दिया जाता है, लेकिन एक जो नॉर्मली ट्रीटमेंट होता है जो सभी हॉस्पिटल वगैरह में दिया जाता है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ली फिफ्टी टू सिरप दिया जाता है जो पीलिए को कम करता है।
और लीवर डैमेज की वजह से या फिर इंटेस्टाइन की वजह से गैस एसिडिटी भी बनती है। गैस एसिडिटी को कम करने के लिए डीएसआर कैप्सूल लगाया जाता है। कोई सा भी अच्छी कंपनी का डीएसआर कैप्सूल लगा सकते हैं, लाइक रेबिकाइंड डीएसआर, पेंटोप डीएसआर, इस तरह से लगा सकते हैं। और शरीर में Jaundice की वजह से बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है, उसको पूरा करने के लिए मल्टीविटामिन कैप्सूल दिया जाता है, जैसे न्यूरोकाइंड गोल्ड या फिर रिवाइटल मैक्सीरिच, इस तरह से कोई अच्छा सा मल्टीविटामिन कैप्सूल दे सकते हैं। और एक एंटीबायोटिक टैबलेट मेट्रोनिडाजोल जो आपको फ्लेजिल या मेट्रोजिल चार सौ एम जी में मिल जाएगी। और ड्रिप भी लगाई जाती है डी फाइव या D ten, dextrose I V fluid भी लगाया जाता है। और पेशेंट को पंद्रह बीस दिन तक बेड रेस्ट करना होता है और तली भुनी चीज़ों का फेस करना होता है, जैसे अंडा, मीट, मछली, ये सब बंद करना होता है। अब हम जान लेते हैं इस ट्रीटमेंट की डोज के बारे में। तो देखिए गाइस, डीएसआर कैप्सूल सुबह खाली पेट दिया जाता है, पूरे दिन में सिर्फ एक कैप्सूल ओडी के रूप में लिया जाता है। और सिरप ली फिफ्टी टू पाँच एम एल टी डी एस खाली पेट देना होता है। इसके अलावा मेट्रोजिल टैबलेट चार सौ एम जी वाली बी डी या टी डी एस, मतलब दो बार दिन में या तीन बार, ये पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से दी जाती है। और न्यूरोकाइंड गोल्ड कैप्सूल, ये कैप्सूल रात में लेना होता है। इस तरह से पेशेंट को Jaundice का ट्रीटमेंट दिया जाता है। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकती हैं।